आज हम बनाएँगे दही वड़े। तो ये मैंने रात में एक कप उड़द की दाल भिगो के रख दी थी। सुबह मैंने चार पाँच पानी में इसे अच्छे से धो लिया है। धो के अब इसमें मैंने अदरक डाल रही हूँ थोड़ा सा और चार पाँच इसमें हरी मिर्च मैंने डाल दी है। अब हम इसे मिक्सी में पीस लेंगे। बहुत बारीक पेस्ट नहीं करना हमें, बस पूरे दाने जैसे मिक्स हो जाए वैसे ही हमको इतना ही बस पेस्ट करना है इसका। मैंने आधा कप पानी डाल के इसका, इसको पीस लिया था, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तब एक बर्तन में मैं पानी डाल रही हूँ, उसमें मैं हल्का सा इसको इसको थोड़ा सा गर्म करके इसमें मैं थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ ताकि दही वड़े को हम इसमें डाल सकें सॉफ्ट होने के लिए। अब मैंने इसमें नमक डाल दिया है बैटर में और थोड़ा सा मैंने जीरा डाल दिया। अब इसे पाँच मिनट तक हम इसे अच्छे से फेंटेंगे एक ही डायरेक्शन में ताकि अच्छे से बैटर जो है फ्लफी हो जाए। तो हम इसे अच्छे से फेंटेंगे। और दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई रख दिया, तो मैं देख रही हूँ इसमें कि तेल गर्म हुआ कि नहीं, रिफाइंड तेल। तो अभी ये अच्छे से ऊपर आ जाएगा तल के, मैंने तेल गर्म हो गया अच्छे से। तो लो मीडियम तेल हम, लो मीडियम फ्लेम में ही हम इसे बनाएंगे। तो बैटर देखिए एकदम अभी पाँच मिनट हो गया, मैं ऐसे फेंट रही हूँ अच्छे से, तो एकदम फ्लफी हो गया है बैटर। तो मैं इसमें चम्मच से बना रही हूँ, तो चम्मच से ठीक नहीं बन रहा था, तो मैं भी हाथ से बना रही हूँ इसे। तो हाथ से बहुत अच्छे से बन जा रहा है, तो हाथ से मैं बना रही हूँ। तो बहुत फ्लफी हो गया है बैटर। तो ये देखिए ऊपर आ जा रहा है एकदम अपने से फूल के। तो लो मीडियम फ्लेम में ही हम इसे बनाएंगे। तो पहले तो हम इसे एकदम नहीं छेड़ेंगे, जब नीचे से हल्के गोल्डन हो जाएं तो हम इसे पलट देंगे, एकदम से इसे नहीं हिलाएंगे। तो आज होली है तो इस अवसर पर तो ये ज़रूर बनते ही हैं दही बड़े सबके यहाँ, तो इसलिए मैंने ये भी रेसिपी आज डाली है। तो आप भी ज़रूर बनाएं आज होली के अवसर पर। तो यहाँ पर अच्छे से देखिए गोल्डन हो गए हैं अच्छे से, तो मैं इसे निकाल रही हूँ। अब मैं उसी पानी में डालूँगी जिसमें मैंने हींग डाला हुआ था, तो उसमें मैं डाल दूँगी। तो यहाँ पर अच्छे से फूल जाएंगे। तो इसमें देखिए मैंने डाल दिए हैं सभी। जब तक ये अच्छे से फूल जाएंगे मैं दूसरा बैच इसमें डाल रही हूँ, दूसरे ट्रिप डाल रही हूँ इसमें। ये देखिए ये भी अच्छे से फूल कर ऊपर आ जाएंगे। तो जितने कढ़ाई में एक बार में आ जाएं या फ्राई पैन में उतने ही हम डाल लेंगे। और फ्लेम को हम लो मीडियम ही रखेंगे। हल्के हाथ से हम इसे ही पलट देंगे, इसे पलट पलट करके बना लेंगे। तब तक दूसरे देखिए पहले जो मैंने पानी में डाले थे कितने अच्छे से फूल गए हैं। तो अब हल्के हाथ से हम इसका पानी निचोड़ लेंगे, हल्के हाथ से, ज़्यादा हम प्रेस नहीं करेंगे। और एक तरफ हम रखते जाएंगे इसे।
तो हम इसे एक साइड रखते जाएँगे। देखिए डबल हो गए हैं, जितने छोटे थे कितने बड़े हो गए हैं फूल कर। तो ऐसे ही सेकंड जो मैंने डाले थे वो भी बन गए हैं तो उस पानी में फिर से इसको डाल देंगे तो ये भी ऐसे ही फूल जाएँगे। फिर हम इसका पानी भी ऐसे नहीं, ऐसे ही यहाँ पर मैं शक्कर डाल रही हूँ आधा चम्मच। आपको अगर डाल, पसंद है डालिएगा, नहीं तो इसको स्किप कर दे। तो यहाँ पर मैं जीरा डाल रही हूँ भुना हुआ और यहाँ पर काला नमक डाल रही हूँ थोड़ा सा। अब यहाँ हरी मिर्च मैंने डाल दी है, एक हरी मिर्च बारीक काट के। लाल लाल मिर्च पाउडर डाला मैंने थोड़ा सा ऊपर से। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो काली मिर्च भी थोड़ी सी पीस के डाल सकते हैं। तो शक्कर का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है इसमें। काला नमक थोड़ा सा मैंने डाला है, ऊपर से मैंने वाइट नमक, जो सफ़ेद नमक भी डाल दिया है, इन सबको अच्छे से मिक्स करके। अब जो वड़े, दही वड़े थे वो मैं इसमें डाल रही हूँ। तो ये हमारे रेडी हो गए हैं, देखिए यहाँ बन के ऊपर से हम गार्निश कर देंगे धनिया के पत्ते से। तो आप इसमें तड़का भी लगा सकते हैं, राई का और करिया पत्ता का ऊपर से तो मैंने यहाँ नहीं लगाया। तो यहाँ भी एक प्लेट में प्लेटिंग करेंगे तो यहाँ पर मैंने दही डाला, इसमें मैंने नमक मिक्स किया हुआ और थोड़ी सी शक्कर तो ये दही ऊपर से मैं डाल रही हूँ। जैसे हम मार्केट में खाते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से बिल्कुल ऐसे ही बना है। तो देखिए मैंने थोड़ी सी चटनी पीसी है इसे हरी धनिया की, ऊपर से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ हरी धनिया की चटनी से। और टमाटर सॉस से ऊपर से मैंने इसे डेकोरेट कर दिया इस प्रकार से। आप भी बनाइए इस प्रकार से, बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो इस प्रकार से आप भी बना लीजिए और बहुत ही सॉफ्ट बने, बहुत सॉफ्ट ना मैं इसमें, मैंने इसमें बेकिंग पाउडर कुछ भी नहीं डाला है, कुछ भी नहीं, ऐसे ही बहुत स्वाद बना है। तो ऊपर से मैं चाट मसाला डाल रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, जीरा पाउडर ऊपर से मैंने मिक्स कर दिया है और काला नमक ऊपर से डाल दिया है, हरे धनिया से मैं गार्निश कर रही हूँ। तो आप भी इस प्रकार से बनाइए और ज़रूर ज़रूर बताइए किस प्रकार से बना है। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आज होली है, बिल्कुल आप बनाइए, खाइए और मुझे बताइए किस प्रकार से बने हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।